हमने इसराइल और हमास के बीच जो कॉन्फ्लिक्ट है ना, उसके रिगार्डिंग बहुत सारी इमेजेस हमारे सामने आई, बहुत सारी दिल को दर्द देने वाली इमेजेस भी थी। तो ऐसे समय के ऊपर ना बहुत सारे लोग इंजर्ड होते हुए हमें देखने को मिले हैं। इस टाइम के ऊपर जो राफा क्रॉसिंग है, जिस क्रॉसिंग की मदद से जो गाजा स्ट्रिप से हैं आप इजिप्ट के अंदर जा सकते हो, वो थोड़े समय के लिए ओपन किया गया। ये बेसिकली जो क्रॉसिंग आप जानते हो साउथ ऑफ गाजा स्ट्रिप में आपको देखने को मिल जाएगी, पर जिसको कंट्रोल कौन करता है, इसको कंट्रोल इजिप्ट करता है। तो इसको जब थोड़े टाइम के लिए ओपन किया गया तो कुछ इवैक्यूज जो थे वहाँ पे गाजा छोड़ के आए, ठीक है ना। तो ये पॉइंट आपको थोड़ा राफा क्रॉसिंग की लोकेशन के रिगार्डिंग पता होना चाहिए, ऑल्दो हमने इसको पहले भी एक बार डिस्कस किया था। इसके अलावा एक दो छोटे छोटे मुद्दे और हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप जीएसटी के बारे में देख सकते हो। देखो जीएसटी जो कि एक इनडायरेक्ट टैक्स है, आज से लगभग सात साल पहले इसको लाया गया था, छः सात साल इसको हो गए हैं नियरली। तो यहाँ पर इसकी कलेक्शंस ना अब बढ़ी हैं इस मंथ। तो एक अच्छी खबर हमें देखने को मिली है कि इस टाइम जो पिछला महीना गया है उसमें 1.72 लाख करोड़ का नंबर हमें देखने को मिला, जो कि एक अच्छी बात दिखाता है कि पिछले तीन महीनों में ये सबसे बड़ा नंबर हमें देखने को मिल जाएगा। साथ में एक दो छोटे छोटे मुद्दे और हैं। ईडी का देखो हमने बहुत बार जिक्र किया है पिछले कुछ दिनों के अंदर ही, ईडी के बारे में हम कंप्लीटली जानते हैं। तो अपने आप में ना देखो काफ़ी कंसर्निंग सिचुएशन है अभी दिल्ली के अंदर। रीजन बीइंग कि जो बहुत बड़े बड़े लीडर्स हैं वो ऑलरेडी जेल के अंदर हैं एंड एक हाई पॉसिबिलिटी बन रही है कि जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी, हो सकता है उनको भी अरेस्ट कर लिया जाए आज के दिन, ऐसा बहुत सारे एक्सपर्ट्स का मानना है। बाकी जो भी होगा अकॉर्डिंगली हम देखेंगे। एक आखिरी छोटा सा मुद्दा और, that is with regards to एक आईआईटी दिल्ली का स्टूडेंट था, उसने अपने सुसाइड करके अपनी जान ले ली है बेसिकली। तो देखो इस तरह के मुद्दे, चाहे थोड़े टाइम पहले हमने आईआईटी बॉम्बे के बारे में भी एक बार न्यूज़ पढ़ी थी, फिर इस तरह के जो प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूशन होते हैं ना उनके अंदर सुसाइड रेट्स हमें अच्छे खासे देखने को मिलते हैं, जो कि अपने आप में काफ़ी कंसर्निंग सिचुएशन है। No doubt IIT Delhi, IIT Bombay, इस तरह के जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन हैं अपनी एजुकेशन के लिए जाने जाते हैं, पर कई बार एजुकेशन का प्रेशर इतना ज़्यादा बच्चों में पहुंच जाता है कि अपनी सुसाइड मतलब अपनी जान ले ले लेते हैं वो, ठीक है। तो ये चीज़ के हमें कहीं ना कहीं बैलेंस करना होगा। डेफिनेटली अच्छी एजुकेशन चाहिए, पर उसका प्रेशर इतना ज़्यादा नहीं बन जाना चाहिए कि बच्चों को अपनी जान लेनी पड़े, ठीक है। तो ये कुछ मुद्दे थे आज जो हमें डिस्कस करने हैं। तो दोस्तों डेट है आज की 2 November 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, स्पेशली वो स्टूडेंट्स के लिए जो Lucknow या उसके आसपास एरिया से हैं। देखो 4 तारीख को दोपहर 3 बजे आप सभी का एक बहुत ही ग्रैंड सेमिनार होने जा रहा है। सर ये सेमिनार होगा कहाँ? काफ़ी सारे बच्चे ये भी पूछ रहे थे। देखो ये सेमिनार आपका होगा national PG college Hazratganj Lucknow के अंदर।
ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट्स हैं इसके आसपास रहते हैं, डेफिनेटली आप इस अपॉर्चुनिटी को यूज़ कीजिए। नीचे मैंने रजिस्ट्रेशन लिंक डाल दिया है, आप वहां पर जाके इस सेशन के लिए रजिस्टर कर सकते हो एंड अपने जो फैकल्टीज़ हैं उनसे मीटअप कर सकते हो। तो आपके लिए सारा सेशन बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। आगे चलते हैं, डिस्कस करते हैं एक न्यूज़ के बारे में, that is with regards to UNESCO की जो क्रिएटिव सिटी नेटवर्क्स के अंदर हमारी जो कोझिकोड है उसको लिटरेचर एंड साथ साथ जो ग्वालियर को म्यूजिक के अंदर यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। तो पहली बात तो ये समझो कि एक्चुअल में क्या होता है ना, एक होता है वर्ल्ड सिटीज डे। अब वर्ल्ड सिटीज डे के अंदर क्या हो रहा है, जो हमारी इंपॉर्टेंट सिटीज है, इस सिटीज के अंदर हम अर्बनाइजेशन को जो कंट्रोल करके अर्बनाइजेशन, एक होता है अनकंट्रोल्ड वाला, वो वाला नहीं, सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट को हम फोकस करें, इसके लिए हम यहाँ पे इसको सेलिब्रेट करते हैं। अब यहाँ पर इस पर्टिकुलर डे के ऊपर दुनिया भर की पचपन सिटीज को ना यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क्स के अंदर डाला गया। इंडिया की तरफ से उसमें दो थी, जिसमें कोझिकोड हो गया एंड साथ साथ आपका ग्वालियर हमें देखने को मिल जाता है। तो एक्चुअली में इसको थोड़ा समझते हैं कि आखिर ये यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क आखिर है क्या। दो हज़ार चार के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। यहाँ पर ना डिफरेंट डिफरेंट आपकी जो सिटीज होती हैं उनके अंदर इंटरनेशनल कॉपरेशन बढ़ पाए, इसके लिए फोकस किया जाता है। तो यहाँ पर ना एक्चुअली उन्होंने सात क्रिएटिव फील्ड्स को आइडेंटिफाई किया है, जिसके अंदर आपका क्राफ्ट एंड फोक आर्ट हो गया, डिजाइन हो गया, फिल्म हो गया, गैस्ट्रोनॉमी हो गया, लिटरेचर, मीडिया आर्ट्स, म्यूजिक। तो इस तरह टोटल सेवन क्रिएटिव फील्ड यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है। एक सवाल आपके दिमाग में आएगा, सर ये जो दो सिटीज यहाँ पे हमने इंक्लूड करी हैं, कोझिकोड हो गया और ग्वालियर हो गया, क्या ये पहली बार है कि इंडिया की तरफ से है? The answer is no. Already हमारे यहाँ पे ना छह सिटीज यूसीसीएन की लिस्ट में हमें देखने को मिल जाती है, जिसमें सबसे पहले आपका वाराणसी का नाम आ गया जो कि म्यूजिक की फील्ड में थी, जयपुर आपका क्राफ्ट एंड फोक आर्ट हो गया, चेन्नई आपका म्यूजिक के अंदर फिर से, मुंबई आपका फिल्म्स के लिए, हैदराबाद आपका गैस्ट्रोनॉमी के लिए, श्रीनगर आपका क्राफ्ट एंड फोक आर्ट के लिए। तो ये छह तो थी ही थी, उसके अलावा जो दो हमने और ऐड कर दी, मतलब दो ऐड और हो चुकी हैं, कोझिकोड और ग्वालियर, तो आई होप उनका नाम भी आपको समझ आ गया होगा। तो आज के समय के ऊपर साढ़े तीन सौ से भी ज़्यादा हमारी इस तरह की सिटीज़ हैं दुनिया भर के अंदर जो हमें देखने को मिल जाती हैं। इनके अलावा जैसे फॉर एग्जांपल इस बार काठमांडू को फिल्म के लिए ऐड किया गया है, रियो डी जेनेरियो को लिटरेचर के लिए, बाकी और सिटीज़ के भी नाम देख सकते हो। बाकी और सिटीज़ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें इंडिया की दोनों सिटीज़ के बारे में अच्छे से ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। तो एक तरह से कॉपरेशन बढ़ती है इन सिटीज़ के अंदर, क्रिएटिविटी को एक्नॉलेज किया जाता है और इन सभी फील्ड्स के अंदर ये चीज़ दिया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is UPSC tightens rules for appointment of state police chief. Sir आखिर इसका क्या अर्थ है, मतलब क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पे? देखो ये ना आप इसको समझो थोड़ा सा, मैं आपको बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल एक स्टेट के अंदर अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि हाईएस्ट पुलिस अपॉइंटमेंट क्या हो सकती है, तो आप जानते हो वो होता है DGP, director general of police, ठीक है ना। अब एक्चुअल में ना दो हज़ार छह में एक इंपॉर्टेंट केस हुआ था। सर कौन सा केस? प्रकाश सिंह जजमेंट, बहुत फेमस जजमेंट है, ठीक है, आप सब जानते होंगे Prakash Singh versus Union of India case हुआ था 2006 के अंदर। आप इनफैक्ट ना जो लोग पुलिस रिफॉर्म्स पढ़ते हैं या फिर इंटरनल सिक्योरिटी, वहां पर इस जजमेंट को डेफिनेटली बच्चे कोट करते हैं, मैंने बहुत बार देखा भी है। तो ये जो पर्टिकुलर केस था ना, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कुछ गाइडलाइंस दी गई। उन्होंने क्या बात करी कि जब हम डीजीपी को सिलेक्ट करेंगे ना, जो, जो कि हाईएस्ट पोजीशन है आपकी स्टेट के अंदर, तो इस डीजीपी को सिलेक्ट करते टाइम ना क्या होगा कि स्टेट की तरफ से जो भी एलिजिबल ऑफिसर्स हैं उनके नाम भेजे जाते हैं यूपीएससी को, एंड अकॉर्डिंगली वहां पर ना फिर एक थ्री मेंबर पैनल हमें देखा जाता है। थ्री मेंबर पैनल में कौन हो गया, एक यूपीएससी की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव हो गया, साथ ही साथ आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। फिर अकॉर्डिंगली ना मिलके ये देखते हैं कि यार उस पोस्ट के लिए कौन बंदा एप्लीकेबल है या कौन पर्सन सही है, उस हिसाब से चीज़ें वर्क करती हैं। तो इस तरह से डीजीपी का ना रिकमेंडेशन का प्रोसेस इस तरह से वर्क करता है। पर काफ़ी समय से ना हमें एक चीज़ देखने को मिली है, वो क्या इशू है, वो यहाँ पे ना कुछ स्टेट गवर्नमेंट के ना अपने कुछ फेवरेट ऑफिसर्स होते हैं। अब होता क्या है, अपने फेवरेट ऑफिसर्स को अपॉइंट करने की कोशिश करते हैं, और साथ ही साथ अगर आप नोटिस करो, अगर मान लो इनका कोई एक स्टेट गवर्नमेंट का कोई फेवरेट ऑफिसर था, उसका टाइम रह गया बहुत ही कम, अब टाइम बहुत ही कम है, मतलब वो बंदा बस रिटायर होने वाला है, तो उसको ना एक तरह से डीजीपी कई बार लगा दिया जाता है, फिर उसका टेन्योर एक्सटेंड करने की कोशिश करी जाती है। पर ये वाली जो चीज़ ना वो प्रकाश सिंह जजमेंट के अगेंस्ट जाती है। तो यहाँ पर ना यूपीएससी ने रूल्स को टाइटन करते हुए ये बोला है कि जो पुलिस ऑफिसर्स जिनका कम से कम छह महीने की सर्विस होगी, सिर्फ उन्हीं को ही यहाँ पे किया जा सकता है। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी की दो महीने की सर्विस बची हुई है आपने उसको डीजीपी लगा दिया, नहीं, कम से कम सिक्स मंथ ऑफ सर्विस होनी ही होनी चाहिए उनके रिटायरमेंट से पहले की, तभी उनको यहाँ पे डीजीपी अपॉइंट किया जा सकता है। इसके अलावा और भी चीज़ें हुई हैं, पर मेजर जो चीज़ थी ना वो यहाँ पर हमें यही देखने को मिली है। साथ में एक और चीज़ भी आप देख सकते हो, जो गाइडलाइंस के अंदर ये भी बोला गया है कि जो पहले हम 30 साल की सर्विस कम से कम एक्सपेक्ट करते थे डीजीपी अपॉइंटमेंट के लिए, उसको 25 साल हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे अलग अलग स्टेट से जहाँ पे हमें एग्जाम्पल्स मिलते थे जिन्होंने ये, ये जो प्रकाश सिंह जजमेंट है इसको फॉलो नहीं कर रहे थे, ठीक है। तो बेसिकली ना हमने रूल्स को टाइटन करने की कोशिश करी है, इंश्योर करने की कोशिश करी है कि ये सब जो फेवरेटिज्म कई बार कहीं देखने को मिलता है इसको कहीं ना कहीं रिमूव किया जाए, ताकि जो अपॉइंटमेंट प्रोसेस हो वो अच्छे से हो और एक सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर उनको मिले। ऐसा ना हो कि कम टाइम के लिए वो काम करें and that will just hamper the policing process, right. तो थोड़ा सा आइए यूपीएससी के बारे में भी जान लेते हैं, बट I am sure आप लोग तैयारी कर रहे हो इस एग्जाम, इनके जो एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं तो आपको पता ही होगा, बट ठीक है, it is a constitutional body जो कि आपकी आर्टिकल 315 से 323 के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। सेंट्रल रिक्रूटिंग एजेंसी है, ठीक है ना, बहुत सारे एग्जाम तक कंडक्ट कराती हैं ऑल इंडिया सर्विसेज के लिए, डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप और ग्रुप बी सर्विसेज के लिए भी एग्जाम इनके द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं। यहाँ पर हमें टोटल मतलब मैक्सिमम 10 मेंबर्स देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर एक चेयरपर्सन भी होते हैं।
राइट। इनका जो प्रोसेस है आपको आर्टिकल 316 में देखने को मिल जाएगा। इनकी जो अपॉइंटमेंट है कौन करवाता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो जो चेयरमैन और मेंबर्स है ना उनको रिमूव कौन कर सकता है? सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट साहब ही उनको रिमूव कर सकते हैं। छह साल की इनकी टर्म रहती है and they hold the office till age of 65 year, जो भी पहले होने को देखने को मिलता है। और इनकी जो सैलरी होती है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के ऊपर चार्ज होती है, ठीक है ना। कई बार यहाँ पे एक्टिंग चेयरमैन भी अपॉइंट किया जा सकता है अगर प्रेसिडेंट साहब को लगता है कि या तो ऑफिस वेकेंट है या फिर चेयरमैन किसी भी कारण की वजह से अपने फंक्शंस को परफॉर्म नहीं कर पा रहे, ठीक है। तो कमीशन के जैसा मैंने आपको बताया मैक्सिमम टेन मेंबर्स हो सकते हैं एंड नंबर ऑफ मेंबर्स कौन डिसाइड करेगा? हमारे प्रेसिडेंट साहब भी इसको यहाँ पे डिटर्मिन करते हैं। मेंबर्स रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं होते। तो थोड़ा सा हमने यूपीएससी के बारे में भी जान लिया। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is 53 accidents 19 deaths per hour in road crashes in 2022 says ministry. हमारी जो कौन सी मिनिस्ट्री है पहली बात तो ये बताओ, ministry of road transport and highways. इस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री के द्वारा एनुअल रिपोर्ट निकाली गई, ठीक है ना। इस एनुअल रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि कितने रोड एक्सीडेंट बेसिकली हो रहे हैं, उनसे कितने लोगों की मृत्यु हो रही है, so on and so forth. तो पहली बात तो मिनिस्ट्री कौन सी थी? रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज। इसने क्या बताया? इसने बताया कि भैया जैसे फॉर एग्जांपल हम 2022 की बात करें, यहाँ पर रोड एक्सीडेंट हुए चार लाख इकसठ हज़ार के आसपास, ठीक है। उनके अंदर लगभग एक लाख वन लाख सिक्सटी एट थाउजेंड इतने लोगों की यहाँ पे हमें डेथ देखने को मिली है रोड एक्सीडेंट्स के अंदर। और सिविरिटी अगर आप नोटिस करोगे, सिविरिटी का मतलब होता है कितने पर्सन्स की मृत्यु हुई पर हंड्रेड एक्सीडेंट। तो हंड्रेड एक्सीडेंट्स में ना लगभग छत्तीस पॉइंट पाँच मृत्यु, लोगों की मृत्यु हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ नंबर्स हैं जो इनके द्वारा बताए गए हैं। और अपने आप में ये नंबर देखो, हर घंटे के अंदर ना उन्नीस लोगों की डेथ हो जाती है just because of road crash. तो अपने आप में सिचुएशन काफी कंसर्निंग है। और अगर आप थोड़ा देखोगे ना पिछले दो तीन सालों में, तो ये नंबर हमें बढ़ता हुआ, ये देखो इंक्रीजिंग ट्रेंड चल रहा है। तो ये अपने आप में थोड़ा कंसर्न दिखा रहा है। एक तरफ हम एफर्ट्स ले रहे हैं बहुत सारे कहीं ना कहीं अपने ना एक्सीडेंट्स को कम कर पाएं, ऑन द अदर हैंड हमें देखने को मिल रहा है कि लोगों की मृत्यु ज़्यादा हो रही है, ज़्यादा एक्सीडेंट हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम जो काम कर रहे हैं और उसका इंप्लीमेंटेशन है, थोड़ा सा ना गैप यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बट एनीवेज ठीक है, तो रिपोर्ट तो हमें समझ आ गया कि कौन इसको रिलीज करता है। यहाँ पर ना आपका जो एशिया पैसिफिक वाला है, ठीक है, यूनेस्को की जब मैं बात करता हूँ, ये क्या होता है? यूनाइटेड नेशन आपका जो economic and social commission for Asia Pacific, उनका एक ना फॉर्मेट है कि किस फॉर्मेट के अंदर हमें डेटा को स्टोर करना है। तो Asia Pacific road accident database, ये एपरेट क्या है? Asia Pacific road accident database. तो उस फॉर्मेट के अंदर हम यहाँ पे देखते हैं एंड कहीं ना कहीं हमारे जो अलग अलग स्टेट्स के डिपार्टमेंट्स हैं वहां से डेटा निकाला जाता है। और जैसा मैंने आपको नंबर बताए तो नंबर्स कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएंगे। अब आपके दिमाग में एक चीज़ आएगी, पर सर इतने एक्सीडेंट हो क्यों रहे हैं? देखो यहाँ पर ना इस रिपोर्ट के अंदर आप देखने को मिलेगा, यहाँ पर इन्होंने बताया है कि लगभग जो आपके मैक्सिमम जो केसेस देखने को मिलते हैं विद रिगार्ड्स टू ये जो एक्सीडेंट होते हैं वो ओवर स्पीडिंग की वजह से होते हैं।
ठीक है, ये ये देखो यहाँ पे लिखा है 72% जो एक्सीडेंट होते हैं ना वो स्पीडिंग, आप देखते हो ना कि बहुत सारे लोग बहुत तेज़ बाइक चलाते हैं, बहुत तेज़ गाड़ियाँ चलाते हैं, तो सबसे मेजर कारण बहत्तर परसेंट एक्सीडेंट का कारण कहीं ना कहीं उनके पीछे का ओवर स्पीडिंग ही होता है। रेकलेस ड्राइविंग हो गया, ड्रिंक एंड ड्राइव हो गया, और भी इस तरह के कारण बनते हैं कहीं ना कहीं जहाँ पर हमें इस तरह के इश्यूज देखने को मिल जाते हैं। कई बार गाड़ियों वाले जो अच्छे से रूल्स फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है ना, या फिर गाड़ियों की जो एक्चुअली उनकी प्रॉपर इंजीनियरिंग होनी चाहिए, गाड़ियों में वो चीज़ नहीं होती। आजकल देखो गाड़ियों में आपको जो सेफ्टी वो मिल जाएंगे, पर पुरानी गाड़ियों के अंदर वो चीज़ हमें नहीं, सेफ्टी बैग्स वगैरह हमें नहीं देखने को मिलते, जिस वजह से बहुत सारे लोगों की उसमें मृत्यु भी हो जाती है। इनफैक्ट ना देखो, कभी आपको टाइम मिले, एक ना यूट्यूब के ऊपर हमारे जो रोड ट्रांसपोर्ट हाईवे मिनिस्टर है ना नितिन गडकरी जी, बहुत देखो बहुत नॉलेजेबल पर्सन है, उनकी बहुत सारी वीडियोस हैं इसके रिगार्डिंग कि रोड एक्सीडेंट्स को कैसे ख़त्म करना है। मैंने भी बहुत सारी इनकी वीडियोस देखी हैं रिगार्डिंग रोड एक्सीडेंट्स कम करने की। तो एक वीडियो के अंदर ना उन्होंने फोर ई प्रिंसिपल बताया है। एक्चुअली हमारी सरकार भी इसको फॉलो करने की कोशिश कर रही है। I am not sure कितना रियल टाइम पे इंप्लीमेंटेशन है, बट ठीक है, इसके आपको ना एग्जाम के अंदर ये फोर ई लिखना ही लिखना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक बात करता हूँ एजुकेशन की, तो एजुकेशन के माध्यम से हम कैसे कर रहे हैं, एक्चुअली आप भी देखते हो ना बहुत सारी हमारी एनजीओज होती हैं, राइट, हमारे कुछ कई बार न्यूज़पेपर्स के अंदर भी हम एड वगैरह देखते हैं जहाँ पर ना लोगों को इस बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है। आजकल तो बच्चों को भी जैसे एस्से वगैरह दे दिया रोड सेफ्टी के ऊपर लिखने के लिए, बहुत सारे हमारे सेमिनार्स, बहुत सारे एग्जीबिशंस लगते हैं, कहाँ पर हमारे जो जो पेडेस्ट्रियंस होते हैं उनको कैसे वॉक करना है, मतलब उनको उनके लिए अलग जो हमारे पास होती हैं चीज़ें। आप टीवीज़ के ऊपर, रेडियोज़ के ऊपर ये सारी इन्फॉर्मेशन क्यों देते हो? क्योंकि हमें पता है कि एजुकेशन से ना कहीं ना कहीं लोगों के अंदर अवेयरनेस आएंगी और वो जो रोड के रिगार्डिंग जो रूल्स हैं, रोड सेफ्टी के रिगार्डिंग क्या क्या करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो एजुकेशन होना एक बहुत ज़रूरी है। उसी तरह से दूसरा हमें देखने को मिलता है जो है विद रिगार्ड्स टू इंजीनियरिंग। अब ये ना अपने आप में बहुत ही काफ़ी स्टूडेंट्स इसको मिस कर देते हैं। इंजीनियरिंग का मतलब क्या है यहाँ पे, देखो यहाँ पर ना आपकी रोड की किस तरह की ज्योमेट्री होनी चाहिए वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कई बार आप लोगों ने ना रोड के ऊपर कई बार साइन देखे होंगे कि यार इस एरिया में ना एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं तो ध्यान से चलाएं। तो सरकार को या फिर गवर्नमेंट को पता है यार कि कैसे मतलब कौन से एरियाज पे ज़्यादा कहीं ना कहीं एक्सीडेंट हो सकते हैं, तो they know कि उस उस रोड की ज्योमेट्री कैसे बनानी चाहिए, लोकल ट्रैफिक को हमें कैसे सेपरेट करना है, जो कि कहीं ना कहीं आपका जो लॉन्ग रूट वाला ट्रैफिक है, आप इतने सारे हाईवेज देखते हो, इतने सारे जो बाईपास देखते हो ना, वो कहीं ना कहीं आपके इंजीनियरिंग के अंदर ही आते हैं। आपके पेडेस्ट्रियंस कहाँ पे चलेंगे, बस के लिए आप देखते हो ना, एक लिए बस के लिए हम अलग से जो होती है रोड एक साइड के लिए डाइवर्ट हो जाती है, क्योंकि हमें पता है कि उसके कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे एक्सीडेंट देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा आपके जैसे आपका व्हीकल होता है तो कुछ उनके ब्लाइंड स्पॉट्स होते हैं, उसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है, उसके ऊपर काम किया जा रहा है। आपकी गाड़ी जब आती है तो जो आप देखते हैं ना उनके लिए क्रैश टाइम कितना होता है, क्रैश की वजह से कितना इफेक्ट आएगा उस गाड़ी के ऊपर, ये सारे अलग अलग मेजर्स कहाँ पे आते हैं, इंजीनियरिंग के अंदर आते हैं। साथ में ही एक तीसरा ई आ जाता है with regards to enforcement. Enforcement का अर्थ क्या है, हमारे पास बहुत सारे एक्ट तो हैं, जैसे मोटर व्हीकल एक्ट हो गया, सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल्स हो गया, पर भैया इनको फॉलो भी तो करो, तो उनको इन्फोर्स भी तो करवाना जरूरी है। इसके अलावा जो आपका चौथा ई आ जाता है वो है एनवायरमेंट एंड इमरजेंसी या फिर इमरजेंसी केयर के बारे में आप बता सकते हो। पहले देखो क्या होता था ना, जब आप मान लो कोई पर्सन है उसका एक्सीडेंट हो गया है, तो पहले तो लोग ही उसको लेके नहीं जाते, मतलब हॉस्पिटल, वो सोचते हैं यार हम पकड़े जाएंगे, you know हमें पुलिस सवाल पूछेगी। पर अब रूल्स आ चुके हैं उसके रिगार्डिंग कि आपसे कोई सवाल जवाब नहीं होगा, एंड साथ ही साथ आपके पास proper you know contact numbers होते हैं आजकल अपने अलग अलग हाईवेज के ऊपर। कोई भी एक्सीडेंट होता है आप नंबर उसको कॉन्टैक्ट कीजिए एंड अकॉर्डिंगली हेल्प यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। तो इस तरह के ये फोर ही प्रिंसिपल अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हो, मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच इसके लिए होनी चाहिए, बहुत सारे मेजर्स वगैरह आप अप्लाई कर सकते हो, ड्राइवर की एजुकेशन हो गया, ड्राइवर की ट्रेनिंग हो गया, दुनिया भर में अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं। एक ना ब्राजीलिया डिक्लेरेशन भी थी इसके रिगार्डिंग, तो ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिस यहाँ पे फॉलो किया जा सकता है, जिसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, हम ये सारी चीज़ें इंश्योर कर सकते हैं कि ये सारी दिक्कतें ना आए और रोड एक्सीडेंट कहीं ना कहीं एक कमी देखने को मिले। सरकार ने फोकस भी किया है, जैसे for example real time data analysis के लिए एक यहाँ पे रिपोर्ट एक लॉन्च हुई है, E D A R, electronic detailed accident report, जहाँ पर रियल टाइम के ऊपर आपके पास डेटा पहुंचता रहता है। इंस्पेक्शन सेंटर्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, रोड सेफ्टी ऑडिट्स वगैरह होते हैं, तो ये सारे सरकार काम कर भी रही है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलता है, that is Rohini Nayar prize. Actually ना रोहिणी नैयर पहले तो ये समझो कौन थी, एक अपने आप में बहुत ही फेमस एडमिनिस्ट्रेटर और एक इकोनॉमिस्ट रही हैं, ठीक है। लोगों के लिए उन्होंने बहुत बहुत इंपॉर्टेंट काम किया है। ये प्लानिंग कमीशन की प्रिंसिपल एडवाइजर के तौर पर भी काम कर चुकी हैं, रूरल डेवलपमेंट के ऊपर इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट काम किया था। अब देखो जब इनकी मतलब पिछले जब इनकी डेथ होती है तो इनकी याद के अंदर ना एक रोहिणी नैयर प्राइज हमारे यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो इस बार का जो रोहिणी नैयर प्राइज था वो किसको मिला है, वो दीनानाथ राजपूत जी को मिला है। एक्चुअल में अगर आप नोटिस करो, जैसे मैं बात करूँ बस्तर छत्तीसगढ़ एरिया की, यहाँ पर ना कोई इंसान काम, मतलब कोई इंसान नहीं पर बहुत कम लोग काम करना चाहते हैं। रीजन भी कि यहाँ पर ना देखो ये नक्सलाइट अफेक्टेड एरिया है, तो लोगों को अपनी जान का खतरा रहता है, यार हम वहाँ पे कुछ अच्छा काम करने जाएं और हमारी मृत्यु हो जाए। पर ऐसे टाइम के ऊपर जो दीनानाथ राजपूत जी थे ना, इन्होंने नहीं, इन्होंने बोला कि नहीं मैं तो जाके काम करूंगा, वहाँ की जो महिलाएं हैं, ट्राइबल वुमेन हैं, उनको एम्पावर करूंगा। इस इंपॉर्टेंट काम के लिए इनको यहाँ पर रोहिणी नैयर प्राइज इस बार का मिला है। ये सेकंड टाइम है, ठीक है। रोहिणी नैयर प्राइज पिछली टाइम भी दिया गया था एक पर्सन को। तो यहाँ पर इस प्राइस के अंदर एक ट्रॉफी हो गया, एक साइटेशन हो गया और 10 लाख तक का कैश प्राइस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो इनका जो मैं काम आपको बता रहा था वो यही था कि इन्होंने एफपीओ सेटअप किए, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन सेटअप किया 2018 के अंदर। एंड आज के टाइम के ऊपर यहाँ पर ना जब स्टार्ट किया था तो तीन सौ सैंतीस वुमेन थी, आज के टाइम के ऊपर ये नंबर शायद 6000 वुमेन से भी ज़्यादा बढ़ चुका है। तो महिलाओं को इनकम उनकी इंप्रूव करने के लिए उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट काम किया, उनको एम्पावर करने के लिए किया, कहीं ना कहीं उनके जो प्रोडक्ट्स थे ना उनको नेशनल इंटरनेशनल मार्केट्स तक पहुंचाया, कोल्ड स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे क्रिएट किया, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन सर्विसेज जो थी उससे महिलाओं को हेल्प करने की कोशिश करी है। तो ये दीनानाथ राजपूत जी का काम था। कल को देखो यहाँ पे आपको ना इंटरनल सिक्योरिटी का कोई क्वेश्चन आता है जहाँ पर नक्सलाइट के ऊपर पूछा गया है, तो वहाँ पर वे फॉरवर्ड के अंदर आप ये बता सकते हो कि इस तरह के काम हो सकते हैं।
राइट। और भी बहुत जगह पे आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हो एग्रीकल्चर के अंदर भी एंड बाकी जगह भी जहाँ पे आपको वैलिडेशन प्रॉपर यहाँ पे करना हो। अगला एक टॉपिक है with regards to Rajya Sabha privilege panel to review pleas against member. देखो 26 अक्टूबर के जो डिस्कशन हुआ ना, उसके अंदर हमने प्रिविलेज कमेटी को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था। तो जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा, मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि प्लीज़ आप 26 अक्टूबर वाला जाकर प्रीलिम बूस्टर आप देख लीजिए, उसके अंदर हमने प्रिविलेज कमेटी काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। अगले टॉपिक तरफ चलते हैं, इज मोरे मणिपुर। देखो अभी रिसेंटली क्या हुआ है, एक तो जो हमारे पुलिस ऑफिसर थे उनकी मार दिया गया यहाँ पे मोरे मणिपुर के अंदर कुछ गन शॉट्स की वजह से। अब यहाँ पर इसकी थोड़ी लोकेशन आप समझ लो। देखो ये रहा आपका मोरे, बेसिकली मणिपुर के अंदर ही है, पर यहाँ पर ना म्यांमार के साथ इसका बॉर्डर यहाँ पे टच होता है, ठीक है। बेसिकली एक बॉर्डर टाउन है इंडियन म्यांमार बॉर्डर के ऊपर इन मणिपुर तेंगनोपल डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हमें ये देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर ना आपकी बॉर्डर हार्ट ट्रेड भी हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, जहाँ पर आप ना कहीं ना कहीं म्यांमार के लोग और भारत के लोग आपस में ट्रेड वगैरह करते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं विद रिगार्ड्स टू जो मोरे मोरे आपको पता होना चाहिए। ये लैंड पोर्ट मोरे आपको यहाँ पे क्या होता है, India's gateway to the east यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके रिगार्डिंग। एक छोटा सा टॉपिक और है महादेव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। पहली बात तो इसकी लोकेशन समझो, ये आपको कहाँ देखने को मिल जाएगी, आपको गोवा के अंदर। तो अभी रिसेंटली क्या हुआ है, बॉम्बे हाई कोर्ट की जो गोवा बेंच है ना, उसने गोवा गवर्नमेंट को बोला है कि भैया आप इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर एक टाइगर रिजर्व को एस्टेब्लिश कीजिए within the next three months, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया नॉर्दर्न पोर्ट ऑफ गोवा के पास में ये लोकेटेड है, near the village of Valpoi. यहाँ पर ना कुछ पॉपुलर चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, जैसे कुछ वाटरफॉल्स हैं, विरदी फॉल्स हो गया, बाजरा सकला वाटरफॉल्स हो गया। ये कौन सी पॉइंट नाम से जो NewsPaper में देखने को मिले। यहाँ से महादेवी रिवर आपको देखने को मिल जाती है। देखो अगर आप लंबे टाइम से NewsPaper फॉलो कर रहे हो ना, तो दो हज़ार उन्नीस बीस इस टाइम के ऊपर महादेवी रिवर काफ़ी न्यूज़ में आई थी, ठीक है ना। गोवा हो गया, कर्नाटका हो गया, कुछ डिस्प्यूट भी बीच में चला था, बट एनीवेज वो थोड़ी पुरानी बातें हो चुकी हैं, बट बार बार वो मुद्दा ना कई बार उठता रहता है। तो यहाँ पर आपको ये कर्नाटका के अंदर ओरिजिनेट करती हुई देखने को मिल जाएगी, जो पर्टिकुलर रिवर की बात कर रहा हूँ, भीमगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर, और धीरे धीरे फिर अकॉर्डिंगली ये अरेबियन सी के अंदर ड्रेन आउट कर जाती है। कुछ थोड़ी और भी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप प्रोवाइड की है, इसको आप पढ़ सकते हो। जैसे इसके अंदर कुछ सोनसोगोड पीक आपको हो गया, तालवेचसादा पीक हो गया, वगेरी पीक हो गया, ये कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट पीक्स हैं। और यहाँ पर आपको ना सेक्रेड ग्रोव्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अब सेक्रेड ग्रोव्स I am sure आपने एनवायरनमेंट के अंदर पढ़ा होगा। सेक्रेड ग्रोव्स की जब मैं बात करता हूँ ना, बेसिकली कुछ ऐसे हमारे ट्रीज होते हैं जिनकी इंपॉर्टेंस होती है, जैसे सोशली कुछ इंपॉर्टेंस हो सकती है, कल्चरली वहाँ के ट्राइबल लोग के लिए इंपॉर्टेंट होता है उनके कल्चर को मेंटेन करना, मेडिसिनल इंपॉर्टेंस हो सकती है, रिलीजियस इंपॉर्टेंस हो सकती है। तो यहाँ पर इनको प्रोटेक्ट किया जाता है यूजिंग द सेक्रेड ग्रोव्स। आपके डिफरेंट डिफरेंट आपके बेनियन ट्रीज को भी काफ़ी जगह पे प्रोटेक्ट किया जाता है, आपके पीपल ट्री को भी कई बार कुछ लोग ना उसको रिलीजियस इंपॉर्टेंस होती है तो इस वजह से इसको प्रोटेक्ट किया जाता है। तो ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अशोका ट्री आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ऑर्चिड्स आपको देखने को मिल जाएंगे, और कुछ एवरग्रीन वेजिटेशन और डेसिडियस वेजिटेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। कुछ इंपॉर्टेंट फौना को मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो इंडियन गॉड हो गया, बार्किंग डियर, सांभर डियर, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसको इंटरनेशनल बर्ड एरिया भी यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है क्योंकि आपको अच्छी खासी बर्ड लाइफ भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो ये थे आज की डिस्कशन के कुछ पॉइंट्स।
इसी डिस्कशन के बेसिस के ऊपर कुछ मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ जिनका आप मुझे नीचे कमेंट्स में आंसर बताना। एक देखो स्टैचू ऑफ यूनिटी के रिगार्डिंग मैं आपको Homework दे रहा हूँ, ट्राई करना है इसको आंसर करने की, कल अकॉर्डिंगली हम इसको भी डिस्कस कर लेंगे। एक छोटे से और इन्फॉर्मेशन है, किसी कारणवश देखो आज ना मैं आपके लिए जो एमसीक्यू प्रैक्टिस होती है ना वो नहीं लेकर आ पाया, तो कल हम एमसीक्यू प्रैक्टिस वापस रिज्यूम कर लेंगे। बट एनीवेज कल जो Homework दिया था उसका मैं आपको क्विकली एक बार आंसर बता देता हूँ। आई थिंक यही Homework था ना, कवच के रिगार्डिंग Homework दिया था। कवच का जो पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि protection by preventing train to pass the signal, बिल्कुल ठीक बात है, कवच का यही काम था। सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन सीआईसी की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, जो सिलेक्शन कमेटी होती है वहाँ पर आपके पीएम साहब होते हैं, बिल्कुल ठीक है। स्पीकर ऑफ लोकसभा होते हैं, अरे नहीं, leader of opposition in Lok Sabha होते हैं ना। और तीसरे कौन होते हैं आपके यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर, जिनको आपके प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट करते हैं। तो ये सेकंड स्टेटमेंट आपकी फॉल्स हो जाएगी, लोकसभा स्पीकर भैया नहीं होते, इनकी जगह कौन होता है हमारे ऑपोजिशन लीडर लोकसभा के। अखौरा अगरतला रेल लिंक क्या इंडिया भूटान को कनेक्ट कर रहा है? नहीं, ये बात भी बिल्कुल गलत है। यहाँ पर इंडिया और बांग्लादेश को यहाँ पे ये कनेक्ट कर रहा है। मैं फिर से बता दूं, एमसीक्यू प्रैक्टिस जो थी ना आज नहीं हो पाई किसी कारण की वजह से, कल से हम उसको वापस रिज्यूम कर लेंगे। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW OnlyIAS official पर जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आज का सेशन सभी को अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.